हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel let's learn maths पर। फ्रेंड्स, अगर आप एक ऐसे कैंडिडेट हैं जिन्होंने Army Public Schools के वैकेंसी एग्जाम को क्लियर कर लिया है पीआरटी, टीजीटी या पीजीटी के लिए, और आप अभी भी कंफ्यूज्ड हैं कि हमें इन वैकेंसीज के लिए कैसे अप्लाई करना है और कहां अप्लाई करना है, आपको Army Public Schools की वेबसाइट ढूंढने में अगर दिक्कत आ रही है तो फ्रेंड आप बिल्कुल सही वीडियो देख रहे हैं, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपकी इन कंफ्यूजन्स को सॉल्व करने जा रहा हूं। फ्रेंड्स, आप जानते हैं कि पूरी इंडिया में 137 Army Public Schools हैं और हर स्कूल की अपनी एक वेबसाइट है। बहुत से कैंडिडेट्स का फीडबैक मुझे मिला है फ्रेंड कि उन्हें बहुत दिक्कत आ रही है इन वेबसाइट्स को ढूंढने में और उन वहां पर जॉब अप्लाई करने में। अप्लाई तो तभी होगा फ्रेंड जब आप वेबसाइट्स को ठीक से ढूंढ पाएंगे। अब आप बहुत से कैंडिडेट्स जानते भी नहीं है कि उनके आसपास कौन से Army Public Schools हैं, किस स्टेट में कितने हैं, कहां कहां हैं, ये भी सबको नहीं मालूम है। तो फ्रेंड्स, आपके इन सभी क्वेश्चंस का जवाब आज इस वीडियो में मैं आपको देने जा रहा हूं। उम्मीद करता हूं कि फ्रेंड आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगेगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसको जरूर लाइक कर दीजिएगा फ्रेंड्स। आप चैनल को अगर अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है फ्रेंड तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। बेल आइकॉन को भी फ्रेंड आप हिट कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं फ्यूचर में वीडियो अपलोड करूं तो आपको उसकी नोटिफिकेशन पहले से ही मिल जाए। तो आइए फ्रेंड चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर।
तो फ्रेंड्स, अब हम अपने मोबाइल की स्क्रीन पर आ गए हैं। अब आपको क्या करना होगा, आपको अपने गूगल ब्राउज़र में जाना होगा और आपको एक वेबसाइट ओपन करनी है AWESindia.com। जैसा कि आप समझ ही पा रहे होंगे, ये आर्मी वेलफेयर एजुकेशन सोसाइटी की वेबसाइट है। आप इसको ओपन कर लीजिए और जब आप इस वेबसाइट को ओपन करते हैं फ्रेंड तो आपको ये यहाँ पर ऊपर एक ऑप्शन नज़र आता है इंस्टीट्यूशंस का। तो अब आपको इस ऑप्शन को चूज़ करना है। इसी ऑप्शन के अंडर आपको देखेंगे कि स्कूल्स के जस्ट नीचे आपको एक ऑप्शन नज़र आ रहा है APS कॉन्टैक्ट्स का। अब आप इस ऑप्शन को चूज़ कर लीजिए। जैसे ही आप इस ऑप्शन को चूज़ करते हैं फ्रेंड, आपको एक नया वेब पेज मिलेगा जिसमें आपको इंडिया का एक मैप देखने को मिलेगा। अब इस मैप में आप जैसा कि देख पा रहे हैं, इंडिया के सभी स्टेट्स को कलरफुल वे में डिपिक्ट किया गया है। फ्रेंड्स, आप किसी भी स्टेट के मैप को यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं और जैसे ही आप किसी स्टेट के मैप को क्लिक करेंगे आपको उस स्टेट में मौजूद सारे Army Public Schools की डिटेल्स मिल जाएंगी। फॉर एग्जांपल, हम राजस्थान पे क्लिक करते हैं और जैसे ही हमने राजस्थान पे क्लिक किया है फ्रेंड, आप देख पाएंगे कि राजस्थान में जो APS मौजूद हैं उन सब की यहाँ पर आपको डिटेल दी हुई है। आप देख पा रहे हैं कि APS जोधपुर है, APS जैसलमेर है, बीकानेर है, जयपुर में है, कोटा में है। तो इस तरीके से आप देख पाएंगे कि जयपुर के सारे Army Public Schools की यहाँ पर डिटेल्स मौजूद हैं। फॉर एग्जांपल, हम उत्तराखंड में चेक करना चाहते हैं कि उत्तराखंड में Army Public Schools कहाँ कहाँ पर हैं, तो आइए हम उत्तराखंड पे क्लिक कर देते हैं।
जैसे ही हमने उत्तराखंड स्टेट के मैप पर क्लिक किया है, यहाँ पर आप देख पाएंगे कि उत्तराखंड के सभी आर्मी पब्लिक स्कूल्स की डिटेल आपको मिल गई है। आप देखेंगे कि यहाँ पर स्कूल का पोस्टल एड्रेस, फ़ोन नंबर, वहाँ की ईमेल आईडी और वेबसाइट सभी यहाँ पर नेसेसरी डिटेल्स आपको दे दी गई हैं। तो आप इस प्रकार जो है जाकर खुद अपनी वेबसाइट चेक कर सकते हैं, अलग-अलग स्टेट्स में जाकर जहाँ भी आप प्रेफर कर रहे हैं जॉब के लिए, किसी सिटी को अगर आप प्रेफर कर रहे हैं तो वहाँ के आप आर्मी पब्लिक स्कूल की वेबसाइट को यहाँ से फाइंड आउट कर सकते हैं और चेक कर सकते हैं कि क्या वहाँ पे कोई वैकेंसी आई हुई है कि नहीं आई हुई है। फॉर एग्जांपल हम आपको APS क्लेमेंट टाउन की वेबसाइट दिखा देते हैं। ये हमने APS क्लेमेंट टाउन की वेबसाइट खोली है। हम ये थ्री लाइंस जो यहाँ पर राइट हैंड कॉर्नर में है इसको क्लिक करते हैं और देखिए कि यहाँ पर एक ऑप्शन दिया गया है आपको करियर्स का। अब आप करियर्स पर जाकर क्लिक करेंगे तो देखिए आपको एक यहाँ पर जॉब एप्लीकेशन फॉर्म दे दिया है, जिसमें अपना name, contact number, email ID, अगर आप कहीं पर ऑलरेडी जॉब कर रहे हैं तो उस कंपनी या स्कूल का नेम, आप अपनी डेजिग्नेशन यहाँ पे मेंशन कर देंगे और यहाँ पर आपको आपके रिज्यूमे को अपलोड करने का भी ऑप्शन दिया गया है। उसके बाद आप यहाँ पर एक छोटा सा एप्लीकेशन राइट कर सकते हैं एड्रेस फॉर कम्युनिकेशन वाले ऑप्शन में और अपनी एप्लीकेशन को आप सबमिट कर सकते हैं। तो देखिए कितना ईजी वे में इन्होंने यहाँ पर एक आपको जॉब एप्लीकेशन के लिए फॉर्म प्रोवाइड कर दिया है। आपको जस्ट अपनी नेसेसरी डिटेल्स को यहाँ पर फिल करना है और आप अपनी जॉब को अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड, आप जैसा कि देख पा रहे हैं कि ये जो इंडिया का मैप है, आप जहाँ भी अपने जॉब के लिए प्रेफर कर रहे हैं किसी स्टेट में या किसी सिटी में, तो यहाँ से आपको इंडिया में मौजूद सारे APS की डिटेल मिल जाएगी। तो अगर आपको दिक्कत आ रही थी अभी तक कि भाई हम कैसे मालूम करें कि हमें कहाँ पर जाकर अप्लाई करना है, हमें वेबसाइट्स कैसे मालूम चलेगी, तो उम्मीद करता हूँ कि आपकी ये कन्फ्यूजन मैंने आज इस वीडियो के बनाकर दूर कर दी।
तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपने वीडियो को अच्छे से देखा होगा और आपको अब समझ में आ गया है कि कैसे आप सारे आर्मी पब्लिक स्कूल्स को सर्च कर सकते हैं और वहां पर आपको हर आर्मी पब्लिक स्कूल की वेबसाइट भी मिल गई होगी। तो उम्मीद करता हूं फ्रेंड्स आप जल्दी से जल्दी अपनी जॉब्स के लिए अप्लाई करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी फ्रेंड तो मैं आपसे एक बार फिर रिक्वेस्ट करता हूं कि चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि ऐसी ही यूजफुल वीडियोस आपको इस चैनल पर आगे भी मिलती रहेंगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में फ्रेंड्स, बाय बाय।